नमस्कार दर्शकों, मैं रवि पवार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे ज्योतिषी चैनल rsp world पर। आज के इस वीडियो में बात करेंगे माइक्रो गोल्ड में बने हुए सूर्य भगवान के पेंडल के बारे में। माइक्रो गोल्ड के वीडियोस जो हैं हम लगातार आपके सामने लेकर आते जा रहे हैं, एक के बाद एक अलग-अलग शेप, अलग-अलग चीज़ें माइक्रो गोल्ड में आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। माइक्रो गोल्ड सबसे पहले बात करते हैं फिर से एक बार होता क्या है नए नए दर्शकों के लिए। माइक्रो गोल्ड ये होता है सोना प्लस तांबा का मिक्सअप यानी मिश्रण। कैसे? ये जो स्क्रीन पर आप सूर्य भगवान के पेंडल दिख रहे हैं ये एक्चुअल में सबसे पहले तांबे पे बनाए जाते हैं। इनकी पूरी डिजाइनिंग, पूरी संरचना तांबे पर होती है और उसके ऊपर इसमें गोल्ड प्लेटिंग कर दी जाती है, यानी कि गोल्ड का सोने का पतरा चढ़ा दिया जाता है। पॉलिशिंग नहीं होती है, ये पॉलिश तो बहुत जल्दी से निकल जाती है। ये एक पतली सी परत चढ़ाई जाती है गोल्ड की और इसको तांबे को पूरा ढक दिया जाता है, क्योंकि दुनिया में तांबे का और गोल्ड का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है बजाय दूसरी धातुओं के। जैसे कि चांदी में अगर चांदी पे अगर गोल्ड चढ़ाया जाएगा तो गोल्ड निकल जाएगा जल्दी से, पीतल पे अगर गोल्ड चलाया चढ़ाया जाएगा तो वो भी निकल जाएगा, लेकिन तांबे पे अगर गोल्ड चढ़ाया जाता है तो उसकी फिक्सिंग, उसका एडजस्टमेंट और उसका कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तांबे से इतनी जल्दी नहीं निकलता है, काफ़ी समय बाद उसमें से वो छूटना शुरू होता है, लेकिन बहुत लंबे समय तक उसकी पकड़ रहती है। तो ये जितनी भी चीज़ें हम एक के बाद एक लेकर आए हैं आपके लिए, जैसे कि ओम के पेंडल हों या रुद्र माइक्रो गोल्ड में बनी हुई रुद्राक्ष की माला हो और ये अब सूर्य भगवान के पेंडल हों, तो ये सब तांबा प्लस सोने में बनी हुई है, जिसको माइक्रो गोल्ड डिजाइनिंग कहते हैं। ये किसके लिए बनाई गई हैं? जिनका प्योर सोना खरीदने का बजट नहीं है, क्योंकि सोना अपने आप में बहुत महंगी धातु है, तो हर व्यक्ति का इतना बजट नहीं होता है कि वो प्योर सोने में बनी हुई चीज़ें ले, तो उनके लिए स्पेशल बनी है। जिनका बजट है उन्हें तो सोने में ही पहनना चाहिए, लेकिन जिनका बजट नहीं है और उन्हें सोना पहन के अपना शौक़ भी पूरा करना है, आनंद भी लेना है और लाभ भी लेना है ग्रहों से, उनके लिए माइक्रो गोल्ड की स्टार्टिंग की गई है। rsp इंटरप्राइजेस इंदौर से स्पेशल एक माइक्रो गोल्ड में एक वर्क शुरू किया गया है, जो कि यूट्यूब पर हम अलग-अलग चीज़ों को लेकर आपके सामने आ रहे हैं और आगे भी अलग-अलग शेप शेप्स को और आकार को हम लेकर माइक्रो गोल्ड में आएंगे।
इसकी जो ड्यूरेशन की अगर बात करें कि सोना कितना चलता है इस तांबे पे, तो बहुत लंबे समय तक चलता है, कोई परेशानी वहाँ पर नहीं आती है। इसको ज़्यादा वॉश नहीं करना होता है, ज़्यादा आप इसको धोए नहीं, खरोचे नहीं हाथ से, ये लंबे समय तक चल जाता है। तो हम धीरे धीरे करके rsp एंटरप्राइजेस की तरफ से माइक्रो गोल्ड की बनी हुई चीज़ें आपके सामने लेकर आ रहे हैं। अब बात करते हैं पेंडल के बारे में। सूर्य भगवान का पेंडल, क्योंकि सूर्य नवग्रहों के राजा होते हैं और सूर्य की अगर कोई मुख्य धातु है तो वो सोना ही है। बृहस्पति भगवान की अगर कोई मुख्य धातु है तो वो सोना है, गोल्ड। तो अगर आप सूर्य भगवान का पेंडल सोने में धारण करते हैं, या तो वो प्योर सोना हो या फिर माइक्रो गोल्ड का सोना यानी तांबा प्लस सोना हो, तो आपको इस पेंडल के लाभ जल्दी से मिलेंगे और आपका सूर्य ग्रह जल्दी से मजबूत होकर आपको शुभ प्रभाव देगा। क्योंकि भगवान सूर्य जो नवग्रहों के देवता हैं, उनकी मुख्य धातु सोना होने के कारण वो एक राजा होते हैं और राजा जो है वो स्वर्ण पहनना पसंद करता है। राजाओं के हमने जितने भी आपने फ़ोटोज़ देखे होंगे, जो हमारे धार्मिक कार्यक्रम होंगे, जो राजा हैं वो सबसे ज़्यादा उनका मुकुट से लेके माला, हाथ में बाजूबंद वगैरह जितनी भी चीज़ें रहती हैं, ब्रेसलेट जो उनके होते थे, उनके कपड़े होते थे, सभी में स्वर्ण धातु का प्रयोग किया जाता था। तो एक राजा को सोना पहनना चाहिए। उसी तरीके से सूर्य भगवान का अगर आप पेंडल पहन रहे हैं जो कि खुद नवग्रहों के राजा हैं, तो आप उसे सोने की धातु में पहनिए तो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा। सूर्य भगवान के पेंडल आपको अलग-अलग धातुओं में बाज़ार में मिलते हैं, जैसे कि पीतल हो गया, चांदी हो गया, तांबा हो गया। इसमें से सबसे ख़राब अगर आपको किसी में परिणाम मिलना है तो वो है चांदी। चांदी का सूर्य भगवान की मानिक से या पेंडल से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। लेकिन बाज़ार में जो एक बिक्री का माहौल है कि चांदी के अंदर सस्ती पड़ती है चांदी, तो पेंडल बना दिए जाते हैं। आप चांदी में कभी भी सूर्य भगवान के पेंडल को धारण ना करें, पीतल में भी ना करें और तांबे में भी ना करें। आपको अगर वस्तुतः असली आनंद और लाभ लेना है तो आप या तो प्योर गोल्ड में धारण कीजिए या माइक्रो गोल्ड में धारण कीजिए। तो वहाँ पे जब सोना आ जाएगा तो उस पेंडल का धातु दोष बिल्कुल मिट जाएगा और आपको हानि की जगह लाभ मिलना शुरू हो जाएगा या फिर न्यूट्रल की जगह लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अब ये न्यूट्रल क्या होता है, यानी कि कोई चीज़ अगर हमने पहनी और उसने अगर हमें लाभ नहीं दिया, हानि भी नहीं दी, तो फिर वो न्यूट्रल बन जाती है हमारे शरीर पर जाकर। तो हम कोई भी चीज़ न्यूट्रल के लिए तो पहनते नहीं है, हम पहनते हैं लाभ के लिए। तो वहाँ पर आप सूर्य भगवान का जब भी कोई भी पेंडल पहने तो वो आप सोने में ही धारण करें। ये जो पेंडल्स का हमने निर्माण किया है, इसमें हम आप देख सकते हैं इसकी खूबसूरती। ये पीछे का इसका भाग है, पीछे की सुंदरता आप देख सकते हैं पेंडल की कितनी सुंदर है। गोल्ड का कलर जो इसमें है वो भी आप देख सकते हैं, स्वर्ण का कलर कितना अच्छा है। उसके बाद आगे आगे का जो मुख बनाया है हमने भगवान सूर्य का, वो एक एक्चुअल सूर्य का मुख है। आपने बाज़ार में कई सारे पेंडल देखे होंगे जिसमें भगवान सूर्य तो आपको मिल जाएंगे पेंडल में बने हुए, लेकिन कहीं उनकी आंखें अच्छी नहीं होती हैं, कहीं वो बिल्कुल छोटे से मुंह वाले होते हैं, कहीं सूर्य की जो किरणें होती हैं वो अच्छी नहीं होती है, मूछें तो अधिकतर बिगड़ी हुई पाई जाती है, मूछें कभी नीचे कर दी जाती है, कभी ऊंची कर दी जाती है, तिलक नहीं होता है उन फ़ोटोज़ में। तो हमने इन इसकी जो डिज़ाइनिंग की है rsp एंटरप्राइजेस ने इस पेंडल की, वो बिल्कुल एक बहुत सोच समझ के और एक्चुअल सो एक्चुअल सूर्य की भगवान की प्रतिमा की एक डिज़ाइनिंग की है, जिसके अंदर आंखें, नाक, तिलक, होंठ, मूछें और उनके आसपास का गोल आकार, पेंडल का पूरा गोल आकार और जो किरणें निकल रही है सूर्य की, वो बिल्कुल व्यवस्थित बनी हो, ताकि आपको पहनने में भी वो सुंदर लगे और आपको सुंदर लगे और जो आपको देखें, आपके गले में पेंडल देखें, आप अगर जब इसके बाहर करके पहने, अंदर करके पहने, तो वहाँ पे देखने वाले को भी ये जो पेंडल है ये बिल्कुल सुंदर दिखाई दे। तो इस तरीके से जो है इसकी पूरी डिज़ाइनिंग की गई है। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत इसमें एक प्रतिमा बनी हुई है। अब बात करते हैं सबसे मेन पॉइंट पे, इसकी किरणों पे। आपने बहुत सारे पेंडल बाज़ार में देखे होंगे जिसमें कि किरणें भग, भगवान सूर्य की जो सतरंगी किरणें होती हैं आसपास, वो बना दी जाती हैं, लेकिन उन, उन किरणों के आसपास कोई एक गोल रिंग नहीं लगाई जाती है। उसका क्या नुकसान होता है कि जब वो पेंडल आप गले में पहनते हैं तो वो किरणें आपकी स्किन में चुभना शुरू हो जाती है, यानी आपने गले में पहना है तो आपकी छाती में गड़ना शुरू हो जाती है, जो हमारा चेस्ट का एरिया होता है वहाँ पे वो किरणें गड़ना शुरू होती है और उस कारण से आपको चोट लगना शुरू हो जाती है। तो हमने क्या किया कि इसकी किरणों को भी आगे, उसके पीछे भी एक गोल एक छापे पे इस प्रतिमा को उकेरा है, ताकि वो जो किरणें भी दिखें और वहाँ पर एक किरणों का जो वो नुकीलापना है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए और वो किरणें एक गोल आकार के अंदर आ जाए। तो इस कारण से बच्चे भी इसे पहन सकते हैं, बच्चों की स्किन में ख़ासतौर पे ये प्रॉब्लम हो जाती है, उन्हें चोट लग जाती है। महिलाएं पहन सकें, बुजुर्ग, लेडीज़, जेंट्स सभी लोग इसे पहन सके और लाभ ले सके। इस प्रकार की डिजाइनिंग की है। अब लाभ की बात कर लेते हैं। आपका सूर्य ग्रह आपको अच्छे फल देना शुरू कर देगा क्योंकि सूर्य भगवान की प्रतिमा है। आपके गुरु ग्रह आपको अच्छे अच्छा फल देंगे क्योंकि ये इस, इस जो पेंडल है इसके अंदर सोना डला हुआ है, तो आपके सूर्य और गुरु ग्रह पे काम करेगा। और जब किसी व्यक्ति के सूर्य और गुरु गुरु ग्रह ही मजबूत हो जाते हैं तो फिर उसके नवग्रह शुभ हो जाते हैं, उसके अच्छा परिणाम देने के लिए बाध्य हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए हम ऐसी जो चीज़ें हैं, ये जो रिंग हैं, ये जो पेंडल वगैरह हैं, ये हम कम ही लेकर आते हैं रत्न रुद्राक्ष के अलावा। लेकिन जब हमें लगता है कि नहीं ये चीज़ें एक्चुअल में काम करेगी, जैसे कि इसके पहले हम एक ओम का पेंडल भी लेकर आए हैं तो वो भी नवग्रहों को प्रभावित करने के लिए काम आता है। तो ये जब चीज़ें एक्चुअल में काम करती हैं तो ये चीज़ें लेकर आते हैं आपके लिए।
और उसकी सही धातु में लेकर आते हैं और आगे भविष्य में भी अलग अलग चीज़ों में, आकारों में लेकर आते रहेंगे। तो ये पेंडल खरीदने के लिए आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पर जो आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा इसकी कितनी प्राइसिंग है, कैसे आप तक पहुँचेगा। और इसकी साइज़ की बात कर लेते हैं, एक इंटू एक इंच की इसकी साइज़ है, यानी करीबन एक इंच बाय एक इंच इसकी पूरी साइज़ है और सुंदरता आप देख सकते हैं। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। व्हाट्सएप पे आप संपर्क कर लीजिएगा ये पेंडल खरीदने के लिए। ओम साई राम, जय माता दी, सूर्य भगवान की जय हो।